जिस तरह कैंची छाप वाले निर्दलीय पप्पू यादव ने लोकसभा चुनाव में आरजेडी और जेडीयू कैंडिडेट दोनों को हराकर पूर्णिया जीत लिया, ठीक उसी तरह कैंची छाप वाले निर्दलीय Shankar Singh ने Rupauli में भी वही चमत्कार करके दिखा दिया। निर्दलीय Shankar Singh ने जेडीयू के कलाधर मंडल और आरजेडी की बीमा भारती को हरा दिया। Rupauli के नतीजे ने राजनीतिक विश्लेषकों को चौंका दिया है। Rupauli विधानसभा सीट पर हुए उपचुनाव में निर्दलीय उम्मीदवार Shankar Singh ने एनडीए और इंडिया गठबंधन के उम्मीदवारों को बड़े अंतर से हरा दिया। Shankar Singh को 8,204 वोटों के अंतर से जीत मिली है। आप देखना शुरू कर चुके हैं darsh news, मैं हूं दिव्यांशु। इस वीडियो में जानेंगे कि Rupauli में निर्दलीय Shankar Singh की धमाकेदार जीत के क्या मायने हैं। Rupauli विधानसभा सीट पिछले विधानसभा चुनाव में जेडीयू के टिकट पर जीती बीमा भारती के इस्तीफे की वजह से खाली हुई थी। बीमा भारती ने आरजेडी में शामिल होकर पूर्णिया लोकसभा सीट से चुनाव लड़ा था, लेकिन उन्हें वहां भी हार मिली थी और इस विधानसभा उपचुनाव में भी उन्हें करारी हार का सामना करना पड़ा है। बीमा भारती को न सिर्फ हार मिली है बल्कि वह तीसरे नंबर पर रही हैं और उन्हें काफी कम वोट मिले हैं। हैरानी की बात यह है कि एनडीए और इंडिया गठबंधन के पूरा जोर लगाने के बाद भी उनके उम्मीदवार Shankar Singh को चुनाव नहीं हरा सके। तो Rupauli में किसे कितने वोट मिले हैं? निर्दलीय Shankar Singh को सड़सठ हजार सात सौ बयासी वोट मिले और जीत उनकी हुई। जेडीयू के कलाधर मंडल को उनसठ हजार पांच सौ अठहत्तर वोट और आरजेडी की बीमा भारती को सिर्फ तीस हजार एक सौ चौदह वोट ही मिले। बीमा भारती चली थी सांसद बनने, आज विधायक भी नहीं है। कौन है Shankar Singh? Shankar Singh ने 2005 के विधानसभा चुनाव में लोक जनशक्ति पार्टी के टिकट पर Rupauli विधानसभा सीट से जीत हासिल की थी। Shankar Singh North Bihar Liberation Army के कमांडर रहे हैं। उत्तरी बिहार में नॉर्थ बिहार लिबरेशन आर्मी का ठीक-ठाक असर रहा है। 2000 में नॉर्थ बिहार लिबरेशन आर्मी के संस्थापक बूटन सिंह की पूर्णिया में हत्या के बाद Shankar Singh ने इसकी कमान संभाली थी। इस संगठन को राजपूत मिलिशिया भी कहा जाता था। Shankar Singh के कार्यकाल में इस संगठन पर लोगों को डराने, धमकाने और बूथ कैप्चरिंग करने के आरोप लगे थे। इस बार जब Shankar Singh को लोजपा रामविलास ने टिकट नहीं दिया तो वह निर्दलीय ही चुनाव मैदान में उतर गए। Shankar Singh की पत्नी सुनीता सिंह Rupauli से जिला परिषद की सदस्य हैं। Shankar Singh ने 2010, 2015 और 2020 में भी Rupauli से विधानसभा का चुनाव लड़ा, लेकिन तब उन्हें जीत नहीं मिली थी। आरजेडी ने बहुत भरोसा करके बीमा भारती को पार्टी में शामिल किया था। लोकसभा चुनाव में भी उनका प्रदर्शन खराब रहा और अब विधानसभा उपचुनाव में भी वह सिर्फ तीस हजार वोट ही हासिल कर सकी। Shankar Singh की जीत इसीलिए भी हैरान करती है क्योंकि उनके पास किसी बड़े नेता का समर्थन नहीं था और सिर्फ अपने कार्यकर्ताओं और समर्थकों की बदौलत ही वह एनडीए और इंडिया गठबंधन के उम्मीदवारों को धूल चटाने में कामयाब रहे।
एनडीए में शामिल राष्ट्रीय लोक मोर्चा के प्रमुख उपेंद्र कुशवाहा ने नसीहत भी दी है। पूर्व केंद्रीय मंत्री उपेंद्र कुशवाहा ने सोशल साइट एक्स पर लिखा कि Rupauli में जदयू उम्मीदवार की हार एनडीए के लिए माथे पर शिकन पैदा करने वाली है, परंतु संतोष इस बात का है कि जनता राज्य में 2005 के पहले की स्थिति के जिम्मेदार पार्टी को बख्शने को अभी भी तैयार नहीं है। उपचुनाव का यह साफ संदेश है। संदेश तो कई छिपे हैं। Shankar Singh की जीत के क्या मायने हैं? Shankar Singh जब चुनाव लड़ रहे थे तब यह कयास लगाए जा रहे थे कि जब वो चुनाव जीत जाएंगे तो चिराग की पार्टी यानी लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास में वो शामिल हो जाएंगे। अब चर्चा ये है कि वो जनसुराज में शामिल होने वाले हैं। प्रशांत किशोर की जनसुराज, प्रशांत किशोर जिन्होंने ऐलान किया है 2 अक्टूबर को पार्टी उनका पार्टी का ऐलान हो जाएगा, पार्टी के नाम का ऐलान हो जाएगा और उनका ऐलान यह भी है कि 243 विधानसभा सीटों पर वो अपने उम्मीदवार खड़े करेंगे। चर्चा यह भी है कि पप्पू यादव ने मदद की Shankar Singh की। चर्चा यह भी है कि पप्पू सिंह ने भी मदद की Shankar Singh की। पप्पू यादव भले ही ऊपर ऊपर से bimabharti के लिए कहते रहे, लेकिन भीतर ही भीतर पर्दे के पीछे से उनके लोग Shankar Singh की, Shankar Singh को समर्थन कर रहे थे। पप्पू सिंह क्योंकि राजपूत समाज से ही आते हैं, Shankar Singh भी राजपूत समाज से आते हैं, लेकिन इन सबसे अलग पप्पू सिंह जनसुराज पार्टी से जुड़े हुए हैं और ऐसी चर्चा है कि जनसुराज पार्टी में शामिल होने वाले हैं Shankar Singh. तो आप समझ सकते हैं कि जनसुराज में शामिल होने वाले हैं Shankar Singh और जनसुराज में शामिल हो चुके हैं पप्पू सिंह, तो इन सब में क्या कनेक्शन है? हो सकता है जनसुराज का समर्थन उन्हें मिला हो। हम भी जब रुपौली गए थे वहां पर गांव में हमने जनसुराज का पोस्टर देखा था। तो जनसुराज की मदद से Shankar Singh जीते या पप्पू यादव की मदद से जीते, ये अभी साफ नहीं है। लेकिन जो भी हो, Shankar Singh निर्दलीय लड़ रहे थे और निर्दलीय उन्होंने एनडीए और इंडिया गठबंधन दोनों उम्मीदवार को हरा दिया। और इस नतीजे से यह भी साफ हो गया है कि आने वाला विधानसभा चुनाव जेडीयू और आरजेडी या फिर बीजेपी भी कह लें, किसी के लिए आसान नहीं रहने वाला है। हालांकि चर्चा यह है कि जैसा आरजेडी के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह ने एक चिट्ठी लिखी थी और जो चिट्ठी वायरल हुई, उन्होंने आरजेडी कार्यकर्ताओं नेताओं को नसीहत दी थी कि आप प्रशांत किशोर की जनसुराज से न जुड़ें क्योंकि वह बीजेपी की बी टीम है। तो कुछ कयास ये भी है, चर्चा ये भी है कि जनसुराज सचमुच क्या बीजेपी की बी टीम है और इसीलिए वो नीतीश और आरजेडी पर हमलावर रहती है। ये सब कुछ साफ हो जाएगा, कुछ दिन का इंतजार करिए। लेकिन इस नतीजे ने, रुपौली के नतीजे ने यह बता दिया है कि आने वाला विधानसभा चुनाव काफी टफ रहने वाला है। वहां पर निर्दलीय उम्मीदवार खेल करेंगे क्योंकि एंटी इनकम्बेंसी मोदी और नीतीश के साथ है और जंगल राज लालू के साथ है। तो ऐसे में वोटर्स किस पाले में जाएंगे, किसकी तरफ जाएंगे, ये देखना बड़ा दिलचस्प होगा। क्या रुपौली की तरह निर्दलीय उम्मीदवार ही हर जगह से जीतेंगे?
ऐसा होता है तो फिर कमाल हो जाएगा। तो क्या प्रशांत किशोर अरविंद केजरीवाल की तरह, जिस तरह अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली में कमाल कर दिखाया, क्या वही चमत्कार प्रशांत किशोर बिहार में करने वाले हैं? तमाम सवाल हैं, तमाम अटकलें हैं, तमाम अपडेट्स आपको देते भी रहेंगे। बने रहें darsh news के साथ।